Hello my dear friends, welcome to my YouTube channel. आज की इस क्लास में हम डिस्कस करेंगे कुछ मोस्ट इंपॉर्टेंट वर्ड, उनकी हिंदी मीनिंग और Synonymous के साथ में, जो प्रीवियस ईयर SSC में पूछे भी गए हैं एंड आपके अपकमिंग एग्जाम के लिए इंपॉर्टेंट भी है। क्लास को एंड तक देखना। क्लास अगर अच्छी लगे, समझ में आए तो वीडियो को Like, वीडियो को Share और चैनल को Subscribe करना ना भूलना। विदाउट वेस्टिंग टाइम अपनी क्लास को स्टार्ट करते हैं। So the first word is sanguine. कभी भी सेंगुइन वर्ड है, इसका मतलब होता है काफ़ी आशावादी होना। जैसे आपने सुना होगा ना कि हर किसी चीज़ में कुछ ना कुछ पॉजिटिव सोच लेना, ऑप्टिमिस्टिक होना, होपफुल होना सेंगुइन कहलाता है। कभी भी ये वर्ड है, इसका मतलब होपफुल, ऑप्टिमिस्टिक, या तो सिर्फ आप पॉजिटिव भी लिख सकते हो जिसको हम आशावादी कहते हैं। और इसका अपोजिट क्या होता है? पेसिमिस्ट, जिसको हम निराशावादी कहते हैं। यानी हर अच्छी चीज़ में से भी कुछ बुराई खोज लेना निराशावादी लोगों की पहचान होती है, लेकिन उसका अपोजिट सेंगुइन, होपफुल, पॉजिटिव या ऑप्टिमिस्टिक होता है। ठीक है, नेक्स्ट वर्ड है एलेग्री। एलेग्री का मतलब होता है, जैसे आपने सुना होगा बचपन में या फिर आप बोलते भी होंगे, कोई ऐसी कहानी जिसके अंदर कोई मोरल छुपा हो बट वो स्टोरी तो टोटली फिक्शन में हो बेस्ड, यानी काल्पनिक जो कथाएं होती है, फेबल बोल सकते हैं या फिर कोई मोरल स्टोरी बोल सकते हैं, वो एलेग्री कहलाती है। एलेग्री का मतलब होता है कोई भी काल्पनिक कथा, कोई भी ऐसी कहानी, कोई भी ऐसी कथा जो फिक्शन पर बेस्ड हो और उसके अंदर कोई मोरल हो, ठीक है, वो क्या कहलाती है? एलेग्री कहलाती है। नेक्स्ट वर्ड है आउटक्राई। आउटक्राई अप्रोअर या फिर कोमोशन जिसको बोलते हैं, काफ़ी हलचल जो चीज़ें होती है या मतलब शोरगुल वाली जो जगह होती है जहाँ पर हलचल हो, वो आउटक्राई है। शोरगुल, हंगामा, हलचल, ठीक है। नेक्स्ट वर्ड है कोहोर्ट। कोहोर्ट इंपॉर्टेंट वर्ड है, मीनिंग तो बहुत ईजी है। जैसे आपने देखा होगा, आप जब स्कूल में पढ़ते हैं या तो कॉलेज में जाते हैं या फिर आप कहीं ऑफिस में भी होते हैं, तो कोई ना कोई आपका एसोसिएट होता है, पार्टनर होता है, कोई कंपेनियन होता है, यानी जिसको हम साथी या दोस्त बोलते हैं, वो कोहोर्ट है। कोहोर्ट का मतलब होता है कोई भी कंपेनियन या पार्टनर या तो एसोसिएट जो आपके साथ में हो, उसको हम, जिसको हिंदी में साथी या दोस्त कहते हैं। नेक्स्ट वर्ड है एंथ्यूज। एंथ्यूज का मतलब होता है, जैसे हम बोलते हैं ना कि किसी को इंकरेज करना, इंस्पायर करना, किसी को भी प्रोत्साहन देना, उसको प्रोत्साहित करना, क्या कहलाता है? एंथ्यूज कहलाता है। इंस्पायर, इंकरेज यानी प्रोत्साहित करना। और अगर किसी इसका मैं अपोजिट करूँ तो किसी को भी निरुत्साह करना कहते हैं, किसी को भी डिस्करेज कर देना, ठीक है, उसका मतलब मनोबल कम करना, वो क्या कहलाएगा? इसका एंटोनिम यानी इसका अपोजिट कहलाएगा। लेकिन कभी भी एंथ्यूज वर्ड है, इसका मतलब इंस्पायर या इंकरेज होगा। नेक्स्ट वर्ड है ट्रंकेट। ट्रंकेट का मतलब होता है काटना छाटना। जैसे आपने सुना होगा ना कि ट्रिम करवा लो या तो किसी चीज़ में कट लगा दो, कट करना, ट्रिम करना, किसी भी चीज़ की कटाई छटाई करना ट्रंकेट कहलाता है। तो ट्रंकेट का मतलब होता है काटना छाटना। नेक्स्ट है लेवीज। लेवीज वर्ड का मतलब होता है कोई टैक्स या ड्यूटीज। जैसे आपने देखा होगा इनकम टैक्स सुना होगा, कस्टम ड्यूटी सुना होगा, तो जो टैक्स और ये ड्यूटी वर्ड आते हैं इसका मतलब कर होता है, ठीक है। कर में से आप होता है ना कि कर जो चुकाते हैं वही कर है लेवीज का मतलब, जिसको हम टैक्स या ड्यूटीज भी कहते हैं, हिंदी में कर कहते हैं, ठीक है। अब देखो आगे के next word is concede. Concede करने का मतलब होता है जब आप किसी चीज़ को एक्सेप्ट कर लेते हैं, किसी चीज़ को कन्फेस कर लेते हैं या उसको एडमिट कर लेते हैं, किसी भी चीज़ को स्वीकार करना कंसीड कहलाता है। सो कभी कंसीड आए इसका मतलब होता है स्वीकार करना।
ठीक है, नेक्स्ट है ग्रूम्ड। आपने सुना होगा वेल ग्रूम्ड है, ये जगह पूरी तरीके से जो साफ सुथरी हो, टाइडी हो, नीट एंड क्लीन हो, वो ग्रूम्ड कहलाती है। ठीक है, तो कभी ये ग्रूम्ड वर्ड आए इसका मतलब टाइडी, नीट, क्लीन होता है, जिसको हम साफ सुथरा कहते हैं। नेक्स्ट है इम्योर, ये भी इंपॉर्टेंट वर्ड है। इम्योर का मतलब होता है, जैसे आपने सुना होगा कैद या तो किसी चीज़ को बंद करके रखना, कन्फाइन करना या इम्प्रिजनमेंट। इम्प्रिजनमेंट क्या होता है, किसी को जेल में बंद करना, ठीक है, तो इम्प्रिजनमेंट या तो कन्फाइन करना, किसी भी चीज़ को कैद करना इम्योर कहलाता है। कभी भी ये वर्ड है इसका मतलब होता है कैद करना, किसी भी चीज़ को बंद करके रखना। नेक्स्ट वर्ड है प्रोस्क्रिप्शन। अब इसमें होता है एक वर्ड प्रिस्क्रिप्शन और एक होता है प्रोस्क्रिप्शन। प्रिस्क्रिप्शन वो होती है जैसे आपको आपने सुना होगा दवाई की प्रिस्क्रिप्शन है, यानी दी हुई कोई सूची या कोई लिस्ट प्रिस्क्रिप्शन है। एंड प्रोस्क्रिप्शन का मतलब होता है जो चीज़ें पूरी तरीके से निषेध हो या कोई चीज़ें जो पूरी तरीके से रोक लगाई गई हो या बंद करी गई हो, जिसको हम बैन तो कहते ही हैं या तो बार भी कहते हैं। बार का मतलब रोकना एंड डी बार का मतलब किसी चीज़ को खोलना होता है। सो, अगर कभी भी प्रोस्क्रिप्शन आए तो बैन एंड बार बोलते हैं, जिसमें हम निषेध बोलते हैं, या तो पूरी तरीके से जो चीज़ें रोकी गई हो वो भी प्रोस्क्रिप्शन है। सो नेक्स्ट वर्ड है इंस्टेंस। इंस्टेंस होता है कोई भी उदाहरण, जैसे आपने सुना होगा कि किसी भी चीज़ का एग्जाम्पल, मॉडल या कोई भी ऐसा सैम्पल जो आपको उदाहरण या नमूने के लिए दिखाया जाए वो इंस्टेंस होता है। और हम बोलते भी हैं फॉर इंस्टेंस, ये वर्ड हम यूज़ भी करते हैं। ठीक है, तो इंस्टेंस का मतलब क्या होता है, कोई भी नमूना होता है या तो कोई भी उदाहरण होता है। नेक्स्ट वर्ड है ओडियस। ओडियस का मतलब जो चीज़ें घृणित, घिनौनी या फिर ऐसे होता है ना कि डिस्गस्टिंग, आपने डिस्गस्टिंग बोला भी होगा, सुना भी होगा, हाउ डिस्गस्टिंग इट इज़। तो अगर डिस्गस्टिंग की बात करूँ तो जो चीज़ें घिनौनी या घृणित हो वो होती है ओडियस भी उसको कहते हैं, हॉट, वो हम उसको ऑफुल भी बोलते हैं, या तो आप उसको वो मतलब हेटफुल भी बोल सकते हो। तो जो चीज़ें आपको पसंद ना हो, घृणित घिनौनी हो, तो वो ओडियस कहलाती है। ठीक है, तो नेक्स्ट है ट्रैंक्विल। एंड ट्रैंक्विल का मतलब जो चीज़ें काफ़ी शांत हो, पीसफुल हो, काम हो, क्वाइट हो। ठीक है, जो चीज़ें शांत और स्थिर हो वो होती है ट्रैंक्विल। कभी भी आए इसका मतलब क्या होता है, शांत या स्थिर। अगर इसका अपोजिट बोलना हो तो आप एजिटेटेड बोल सकते हो, जो चीज़ में हलचल हो या तो जो शांत ना हो। उसके लिए आपको जो भी वर्ड याद हो एज एंटोनिम आप लिख सकते हो। अब देखो आगे के words. So the next word is hiatus. कभी भी हाइटस वर्ड है इसका मतलब होता है कोई भी विराम या अंतराल। जैसे आपने कोई मूवी देखी तो आप उसको मतलब देखने जाते हो तो इंटरवल आता है, थोड़ा उसमें ब्रेक आता है। ठीक है, जैसे आप कोई भी चीज़ देखते हो आप पॉज कर देते हो, थोड़ा देर के लिए रोक देते हो, ब्रेक, पॉज या इंटरवल हाइटस कहलाता है, यानी थोड़ा सा विराम या जिसको हम अंतराल कहते हैं। नेक्स्ट वर्ड है, तो सिक्सटीन्थ वर्ड है टार्ड। टार्ड का मतलब कोई भी चीज़ पॉल्यूट करना, किसी भी चीज़ को कॉन्टामिनेट करना। जैसे होता है ना कॉन्टामिनेटेड वाटर, मतलब जो प्रदूषित पानी होता है, तो कॉन्टामिनेट का मतलब प्रदूषित होता है, जिस जो गंदा होता है, पॉल्यूट करना वही होता है। एंड कभी भी ये टार्ड वर्ड आए इसका मतलब भी प्रदूषित होता है।
नेक्स्ट वर्ड है एमिटी। आपने एमिटी यूनिवर्सिटी तो सुना होगा, बट एमिटी का मतलब क्या है ये भी आपको पता होना चाहिए। कभी एमिटी वर्ड है, इसका मतलब फ्रेंडशिप होता है या फ्रिटर्निटी होता है, यानी आपसी दोस्ती या तो भाईचारा जिसको हम बोल सकते हैं वो एमिटी है। अगर इसका अपोजिट बोलूँ तो एनमाइटी होता है या होस्टिलिटी होता है, यानी जिसको हम दुश्मनी या शत्रुता कहते हैं। तो एमिटी वर्ड का मतलब फ्रेंडशिप या फ्रिटर्निटी है, जिसको हम क्या बोलते हैं, दोस्ती बोलते हैं या तो आपसी भाईचारा कहते हैं, ठीक है। नेक्स्ट है ट्रेजेक्ट्री। ट्रेजेक्ट्री वर्ड का मतलब होता है जिसको हम मार्ग कहते हैं, पाथ, कोई भी रोड या कोई वे, रूट, ये सारी चीज़ें हम बोल सकते हैं। ट्रेजेक्ट्री का मतलब होता है कोई भी रास्ता या तो मार्ग या तो जिसको हम पथ कहते हैं हिंदी में, ठीक है। नेक्स्ट वर्ड है एब्स्ट्यूज। एब्स्ट्यूज हम उस, उस चीज़ को बोलते हैं जो इनकॉम्प्रिहेंसिबल हो, यानी जिसको आप समझ ना पाए, अव्यक्त जो चीज़ें होती है, हार्ड टू अंडरस्टैंड, ठीक है, इनकॉम्प्रिहेंसिबल, या तो जिसको हम क्रिप्टिक भी कहते हैं, जो चीज़ें अव्यक्त हो, जिसको समझना मुश्किल हो, वो एब्स्ट्यूज है, हार्ड टू अंडरस्टैंड, छोटे से में आप समझ सकते हो, हिंदी में अव्यक्त बोलते हैं, जिसको आप व्यक्त ना कर पाओ और जिसको समझ ना पाओ। नेक्स्ट है इंटर्मिनेबल। टर्मिनेट करना होता है किसी भी चीज़ को खत्म करना। इंटर्मिनेबल जो चीज़ें कॉन्टिन्यूअस हो, जो चीज़ें खत्म ना होने वाली हो अनंत तक, या जिसको एंडलेस कहते हैं, वो इंटर्मिनेबल हो, जिसको हम खत्म ना कर पाएँ, यानी जो चीज़ें लगातार होती रहे और अनंत तक रहे, ठीक है। सो माय डियर फ्रेंड्स, ये क्लास यहाँ पे फिनिश हो रही है। अगर आपको समझ में आई हो, अच्छी लगी हो, थोड़ी सी भी समझ में आई हो, तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब जरूर करना। मिलेंगे नेक्स्ट क्लास में, तब तक के लिए Thanks for Watching.